अगर गाइज आप लोग ये जानना चाहते हो कि Samsung Galaxy F13 smartphone के अंदर आप लोगों को कब तक One UI 6.0 based on Android 14 का बीटा अपडेट है वो देखने को मिलेगा और उसके बाद में स्टेबल अपडेट जिसको कि हम लोग ऑफिशियल अपडेट है वो कहते हैं। तो ये वाला जो कंट्रोल सेंटर है वो मैंने One UI 6.0 का जो अपडेट है उसी का कंट्रोल सेंटर आपके सामने शो कर रहा हूँ। तो अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में जो आपको पुराना कंट्रोल सेंटर मिलता था ना, तो उसको चेंज करके सैमसंग की ओर से ये वाला नया वाला कंट्रोल सेंटर है वो ऐड किया जाएगा। तो अपडेट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही जानने को मिलेगा कि कौन-कौन से नए फीचर्स है वो ऐड किए जाएंगे। तो वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर से ऑल पर प्रेस कर लेना। आपको हमारे चैनल पे One UI 6.0 update की वीडियो मिल जाएगी कि कौन-कौन से फीचर्स है वो यहाँ पर ऐड किए गए हैं, तो उस वीडियो को आप लोग यहाँ पर वॉच कर सकते हो। लेकिन हमारा जो मेन क्वेश्चन है वो ये है कि कब तक हम लोगों को One UI 6.0 based on Android 14 का जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा। तो अभी तो जितने भी जो सैमसंग के फ्लैगशिप स्मार्टफोन है उनके लिए अपडेट है वो रोल आउट किए गए हैं, जैसे कि Samsung S23 series, Samsung S22 series और कुछ यहाँ पर फोल्ड और फ्लिप के यहाँ पर स्मार्टफोन है। लेकिन जो हमारे मिड रेंज स्मार्टफोन है, बजट स्मार्टफोन है, उनके अंदर अपडेट है वो कब तक मिलेगा। तो डायरेक्ट साइड की बात नहीं करते, डायरेक्ट हम लोग बात करते हैं Samsung Galaxy F13 जो स्मार्टफोन है इसके अंदर बीटा अपडेट है वो मिलेगा या फिर नहीं। तो बीटा अपडेट तो नहीं मिलेगा, लेकिन डायरेक्टली सैमसंग की ओर से स्टेबल अपडेट है वो प्रोवाइड किया जाएगा। बीटा अपडेट प्रोवाइड करने का मेन रीजन है वो यही है कि सैमसंग F13 है वो एक बजट स्मार्टफोन है, इसका प्रोसेसर है वो इतना कैपेबल नहीं है कि बीटा अपडेट के जितने भी जो बग्स है उनको यहाँ पर ये सहन कर सके, इसलिए सैमसंग की ओर से टेस्टिंग है वो की जाएगी और जो भी बग्स है उनको रिमूव किया जाएगा और डायरेक्टली स्टेबल अपडेट है उसको यहाँ पर रिलीज किया जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पर स्टेबल अपडेट है वो देखने को मिलेगा मार्च मंथ के अंदर। तो सैमसंग की ओर से मार्च 2024 ईयर के अंदर अपडेट है वो फाइनली यहाँ पर आ जाएगा। और मान लो अगर टेस्टिंग है ना वो पहले कंप्लीट हो जाती है तो जनवरी मंथ के अंदर भी जो अपडेट है वो आपको मिल सकता है। बाकी अपडेट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, बहुत सारे इस अपडेट के अंदर चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि सेटिंग एप्लीकेशन है उसका लेआउट है वो आपको चेंज देखने को मिलेगा। कंट्रोल सेंटर के बारे में तो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर बता ही दिया है। बाकी अगर आप लोगों को फीचर्स के बारे में जानना है ना तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना दी है और एक नहीं काफ़ी सारी वीडियो वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी One UI 6.0 update के रिगार्डिंग। तो यही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ में शेयर करनी थी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जैसे यहाँ पर ऑफिशियल और बीटा अपडेट है वो आता है आपके स्मार्टफोन के लिए, वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल है उसको भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।